आज बिजली के क्षेत्र में मैं अपनी पहली गारंटी देने आया हूँ मेरी गारंटी का मतलब है कि आम आदमी पार्टी इसको करेगी हमारा ये चुनावी वादा नहीं है जिसको चुनाव के बाद दूसरी पार्टी वाले कहते हैं यह तो हमारा चुनावी जुमला था, हमारा चुनावी जुमला नहीं है, केजरिवाल जो कहता है, वो करता है, हम जो कहते हैं, वो करते हैं, तो यह मेरी गारंटी है, तो बिजली के क्षेत्र में मैं आज चार गारंटी देके जा रहा हूं, सबसे पहली गारंटी, हर परिवार को हर महीने 300 यूनिट बिजली तक मुफ्त दिया जाएगा 300 यूनिट तक हर परिवार को हर महीने मुफ्त दिया जाएगा कल जब मैं रात को डिनर कर रहा था मुझे बताया कि एक मेल ने हैं यहां पे उनके यहां अगर आप उन्होंने एक लेटर बॉक्स बनाया हुआ है उनके अपना बिजली का बिल अगर आप लेटर बॉक्स में डाल के आ जाएं तो वो बिजली का बिल भर देते हैं आपका है क्या सर्थ सो मैं उस एरिया के लोगों को कहना चाहता हूँ कि अब आपको इन M.L.A. सांग के उपर निर्भर रहने की जरूँदिन है आम आदमी पार्टी के सरकार आने के बाद आपको आज़ादी मिलेगी आम आदमी पार्टी की सरकार आने के बाद म.L.A. आपका बिल नहीं भरेगा आपके घर में बिल आएगा उसके उपर लिखाओगा amount to be paid zero दिल्ली में हो रहा है दिल्ली में आप यकीन नहीं करेंगे 73% of Delhi 73% of Delhi 73% of Delhi they get zero electricity bill उसमें zero लिखा होता है उसमें कोई सर्चाज नहीं होता कोई tax नहीं होता यह कुछ नहीं, zero electricity bill 73% of Delhi gets zero electricity bill and after today's announcement once आमादमी पार्टी गव्मेंट is formed once this announcement is implemented 87% of Goa will start getting zero electricity bill so पहला वादा की 300 यूनिट बिजली मुफ्त मिलेगी दूसरा जैसा मैंने बताया बहुत इलाकों में हमारे लोग गए वहाँ पे देखा लोगों के बिजली के bill पुराने इतने गलत आये हुए है किसी का कुछ इतने हजार का बेज़ दिया किसी का इतने हजार का बेज दिया फिर वो जाते है ठीक कराने के लिए वो कहते हैं we will start on a clean slate पुराने सारे बिल माफ किये जाएंगे ये हमने दोनों चीज़े दिल्ली में करके दिखाई है जो आज मैं यहां कह रहा हूँ हम पहली बार कोई गोई में खोखला वादा नहीं दिल्ली में हम करके आए हैं एक्सपेरिमेंट करके आए हैं एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुल रहा वही गोई के अंदर भी करेंगे तीसरी चीज़ तीसरी बात की गारंटी चौबिस घंटे बिजली देंगे नो पावर कट दिल्ली में जब हमारी सरकार बनी थी 2015 फेब्रुरी मुझे याद है 2014 की गर्मियों में एक साल पहले 7-7-8-8 घंटे के पावर कट लगते थे दिल्ली में हमारी सरकार दिल्ली में भी विजली की कमी नहीं थी जयासे गोई is a surplus state दिली में भी विजली sufficient थी लेकिन पावर कट क्यों लगते थे केबल खराब थे ट्रांसफोर्मर खराब थे distribution network खराब था यहां आने से पहले मैंने Goa के distribution network को भी थोड़ा study करने की कोशिश की वही problems Goa के distribution network में भी है दिल्ली के अंदर मैंने और मेरे power minister ने दिल्ली की गलियों के अंदर घूम घूम के घूम घूम के खड़े ओके पहले धाई साल के अंदर हम लोगों ने transformer change कराये, cable change कराया distribution network को strengthen किया हमें धाई से तीन साल लगे लेकिन आज दिल्ली के अंदर 24 गंटे बिजली मिनती है वही काम Goa के अंदर हमारी सरकार करेगी पूरे distribution system को हमें strengthen करने की जरूरत है, बिजली है लेकिन वो आपके घर में नहीं पहुंच रही है उसका आपके घर पहुंचाएंगे और चौती चीज़, चौती बात किसानों को बताते हैं यहां पे बिजली देनी पड़ती है, बिजली के पैसे दे किसान एक बिचारा सबसे गरीब आदमें है उसको फ्री बिजली दी जाएगी खेती के लिए किसानों को फ्री बिजली दी जाएगी तो यह चार बातों की गारंटी मेरी पहली गारंटी बिजली के खित्र में